इस वीडियो में हम लोग Bihar board class 7th प्रश्नावली 15.1 का क्वेश्चन नंबर देखेंगे इस वीडियो में, तो देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय गवाए हम करते वीडियो को स्टार्ट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल 144 वर्ग मीटर है, तो उस मैदान की परिमिति ज्ञात कीजिए। इसमें देखिए क्षेत्रफल दिया है और परिमिति क्या करना है आपको निकालना है। तो चलिए इसको हम भी इसी प्रकार से देख लेते हैं। ये क्या चीज़ दिया है, वर्गाकार, यानी कि वर्ग के जैसे इसको बना हुआ है। ये क्या है, वर्ग के जैसे। यहाँ पे इस प्रकार से हम वर्ग के जैसे, जितना ये बड़ा उतना ही इधर है, जितना इधर उतना ही इधर, चारों क्या है समान दिया हुआ है, समान भुजा दिया है। वर्ग में क्या होता है, समान होता है। तो वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल, ये क्या दिया है, क्षेत्रफल। और क्षेत्रफल किसके अंदर होता है, ये दिया हुआ, ये जो अंदर की पार्ट है इसको कहते हैं, ये जो सतह है इसको हम कहते हैं क्षेत्रफल। तो ये दिया हुआ हमारा 144 वर्ग, ये कितना वर्ग मीटर, ये दिया हमारा 144 वर्ग मीटर। और ये देखिए ये जो भुजा दिया हुआ इसका मान निकालना है, इस भुजा को हमें नहीं पता है, ये भुजा हमें नहीं पता है जो कितना दिया हुआ है। तो ये भुजा क्या करना है, हमें निकालना है और इसके बाद निकालेंगे परिमिति, तब जाकर के परिमिति हमें ज्ञात होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखेंगे हम माना कि, माना कि वर्गाकार मैदान, मैदान वर्गाकार मैदान का क्या चीज़ निकालना है, भुजा। वर्गाकार मैदान का भुजा बराबर एक्स मीटर माना, माना कि वर्गाकार मैदान का भुजा एक्स मीटर है, मीटर है, क्योंकि हमें नहीं पता है तो हम इसको यहाँ पे जो भुजा दिए हैं इसको एक्स माने। तो ये जब इसको एक्स माने तो ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स, क्योंकि ये चारों भुजा क्या होता है इसका समान होता है वर्ग में। तो ये हमने एक्स मीटर मान लिया, इसका वर्गाकार भुजा मान लिया। तब जाकर के इसमें निकालना है। अब देखिए वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल दिया है 144 वर्ग मीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे वर्गाकार, वर्गाकार क्षेत्र मैदान, मैदान का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल दिया हुआ 144 वर्ग मीटर, वर्ग मीटर दिया हुआ है, तो हमने इसको लिख दिया। अब लिखेंगे प्रश्नानुसार, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्न कह रहा है उसके अनुसार, प्रश्न क्या कह रहा है उसके अनुसार। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न में कह रहा है वर्गाकार, यहाँ पे परिमिति ज्ञात करने के लिए, तो हम लिखेंगे सबसे पहले वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल, वर्गाकार मैदान, मैदान का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया 144 मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए इसका यहाँ पे देखिए वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल दिया हुआ है एक सौ चौवालीस मीटर स्क्वायर। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला इसमें लगाएंगे। तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुने भुजा, भुजा गुने भुजा, बराबर में दिया एक सौ चौवालीस मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए भुजा दिया हुआ, भुजा हमने नहीं पता है, हमें भुजा नहीं पता है तो हमने क्या माना है, एक्स माना है। तो भुजा की जगह क्या लिखेंगे, एक्स, और गुना में भुजा की जगह लिख देंगे एक्स, और बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर में लिख देंगे यहाँ पर एक सौ चौवालीस मीटर स्क्वायर। अब देखिए इन दोनों को जोड़ेंगे, गुना करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस मीटर स्क्वायर। तो देखिए ये क्या करना है, स्क्वायर लगा है, हमें निकालना क्या है, भुजा निकालना है, हमें एक्स स्क्वायर नहीं निकालना, हमें एक्स निकालना है। तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर को हटाएंगे। जब एक्स स्क्वायर, एक्स में से स्क्वायर को जब हटाएंगे तो इसमें क्या होगा, रूट लग जाएगा। यहाँ पे हम रूट लगा देंगे एक सौ चौवालीस में। तो इस प्रकार से इसमें रूट लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए इसका वर्गमूल करेंगे। जब एक सौ एक चौवालीस का वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पे एक्स बराबर आ जाएगा हमारा बारह। एक सौ चौवालीस का वर्गमूल कितना होगा, बारह होगा। यहाँ पे आप लोग वर्गमूल निकालना आता होगा आप लोगों को, वर्गमूल निकाल करके देख लीजिएगा। तो यहाँ पे एक्स का मान आ जाएगा बारह। तो यहाँ पे लिखेंगे हम अतः, अतः वर्ग, वर्ग का भुजा, वर्ग का भुजा बराबर बारह, क्या चीज़ में दिया है, मीटर में, तो लिखेंगे मीटर, बारह मीटर। क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो एक्स दिया हुआ था, एक्स क्या माने हुए थे, भुजा। तो ये हमारा वर्ग का क्या है, ये जो वर्ग दिया हुआ है इसका भुजा निकला है, एक्स का मान निकला है बारह मीटर। तो हमारा यहाँ पे वर्ग का भुजा तो निकल चुका है। अब निकालना हमें परिमिति। यहाँ पे क्या कह रहा था, परिमिति ज्ञात करने के लिए, तो हम ऊपर निकाल लेते हैं अब परिमिति। तो यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे वर्गाकार मैदान, मैदान का लिख लेंगे यहाँ पे परिमिति, परिमिति, वर्गाकार मैदान का परिमिति बराबर, नीचे लिख लेते हैं, ऊपर जगह नहीं है तो परिमिति बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका फार्मूला था वर्गाकार मैदान का परिमिति। तो या वर्ग का परिमिति क्या होता है, वर्ग का परिमिति होता है चार गुने भुजा, ये इसका फार्मूला होता है। तो यहाँ पे देखिए चार है तो लिखेंगे चार और गुने भुजा तो हमारा आ चुका है, एक्स का मान निकल चुका है, भुजा निकल चुका है कितना, बारह मीटर। तो यहाँ पे लिखेंगे भुजा की जगह पे बारह, यहाँ पे लिख दिए बारह मीटर है तो लिखेंगे मीटर। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, बारह चौके अड़तालीस मीटर हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन नंबर
तो इस प्रकार नंबर चार क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है नीचे दिए गए चित्रों में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए ये नीचे दिया गया, यहाँ पर नीचे दिया गया आकृति यानी कि चित्र, नीचे जो दिया गया ये चित्र ए बी और सी में, उस चित्र में जो है छायांकित भाग का ये जो छाया किया हुआ है इस प्रकार से देखिए ये काला काला आपको दिख रहा होगा तीनों में, जो छाया किया हुआ है काला किया हुआ है, उस भाग का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो इसको हम किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, चलिए इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है नीचे दिए गए चित्रों में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। नीचे दिया गया ये चित्र है और इसमें छायांकित ये जो छाया किया हुआ है इस प्रकार से, इसका क्या करना है हमें, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे चलिए इनका क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, ये देखिए ये आपको आयत की तरह दिखने में लग रहा होगा, और दूसरी बात ये आयत है भी कैसे, तो देखिए ये 16 सेंटीमीटर और ये 20 सेंटीमीटर, इनके समान ये हो गया 16 सेंटीमीटर और ये 20 सेंटीमीटर के समान इसके आमने सामने की भुजा क्या होता है, इसमें समान होता है आयत में। तो ये इनके सामने ये 20 सेंटीमीटर ये भी हो गया, और इधर देखिए ये भुजा छोटा है और ये भुजा बड़ा है, तो ये क्या है, आयत का चित्र है। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे ए नंबर में लिख लेंगे, ए नंबर का आंसर हो जाएगा छाया छायांकित छायांकित भाग का क्षेत्रफल, भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए दिया हुआ ये आयत, सबसे बड़ा पहले बड़ा चित्र को लेंगे, ये बड़ा चित्र है इस प्रकार से, और इसके बाद छोटा चित्र को उसमें से क्या करेंगे, घटा देंगे। बड़ा चित्र में क्या है, ये आयत का चित्र है, तो लिखेंगे आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल में से हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे किसको, ये देखिए नीचे अंदर में क्या है, इसके अंदर में आयत के अंदर में ये दिया हुआ है चित्र वर्ग का, ये किसका चित्र है, वर्ग का, तो यहाँ पे लिखेंगे वर्ग, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, याद रखिएगा ये है वर्ग का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल में से माइनस करेंगे वर्ग का क्षेत्रफल तो निकल जाएगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर लिखेंगे बराबर में, देखिए आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है वो आपको लगा देना। आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लंबाई गुने चौड़ाई, लंबाई गुने चौड़ाई, और माइनस का चिन्ह लगाए तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है भुजा गुने भुजा, भुजा गुने भुजा। तो देखिए लंबाई इसमें दिया हुआ है कितना, लंबाई हमारा देखिए बड़ा चित्र का आयत का क्षेत्रफल में आयत ये जो बना हुआ है इस प्रकार से, तो इसका लंबाई क्या है 20 सेंटीमीटर, ये हो गया इसका लंबाई। तो यहाँ पे लिखेंगे हम 20 सेंटीमीटर और गुना का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह, चौड़ाई कितना है, चौड़ाई दिया हुआ है इसका 16 सेंटीमीटर, तो लिख देंगे हम 16 सेंटीमीटर, और माइनस का चिन्ह लगाए तो माइनस का चिन्ह, और भुजा कितना दिया है इसका, अब देखिए ये वर्ग का क्षेत्रफल है, वर्ग का क्षेत्रफल ये है, ये हुआ वर्ग का चित्र, और इसमें वर्ग का क्षेत्रफल कितना दिया है 5 सेंटीमीटर, तो लिखेंगे 5 सेंटीमीटर और गुने भुजा दिया है 5 सेंटीमीटर, तो लिख देंगे इस प्रकार से 5 सेंटीमीटर। अब देखिए 20 को 16 से गुना करेंगे तो 20 को 16 से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, 320 आ जाएगा। सेंटीमीटर है तो लिखेंगे सेंटीमीटर और माइनस, माइनस का चिन्ह लगाए तो माइनस, और 5 को 5 से गुना करेंगे तो 25 सेंटीमीटर लगा है तो सेंटीमीटर लगा देंगे। अब देखिए इसमें माइनस करेंगे, अब देखिए 320 में से माइनस करेंगे 25 से को सेंटीमीटर को, तो 320 में से 25 सेंटीमीटर को माइनस करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा दो सौ पंचानवे सेंटीमीटर। और इसमें हमने आपको बताया जहाँ भी किसी भी चीज़ों में अगर क्षेत्रफल निकालना रहता है तो उसमें क्या करते हैं, क्षेत्रफल जब निकल जाता है तो उसमें हम वर्ग लगा देते हैं। तो यहाँ पर कितना आ गया दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से ये हमारा हो गया पहला का आंसर। अब हम इसी प्रकार से देख लेंगे बी का। अब देखिए बी नंबर में भी आपको आयत की तरह ये देखने में लग रहा होगा, ये क्या है, आयत दिया हुआ है। बड़ा चित्र में भी आयत और छोटा में भी देखिए ये आयत की तरह है। ये क्या है, आयत की तरह, तो ये भी आयत और ये भी आयत। तो बड़ी आयत में से हम क्या करेंगे, छोटी आयत को माइनस कर देंगे। तो इसमें भी लिखेंगे, बी नंबर में लिखेंगे छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। बड़ा आयत है तो यहाँ पर बड़ा, इसमें देखिए दो आयत दिया हुआ है तो कुछ ना कुछ तो प्रूफ देना पड़ेगा, इसलिए हम इसको हम बड़ा आयत मान लेते हैं और इसको छोटा आयत। तो यहाँ पे लिखेंगे हम बड़ा आयत, आयत माइनस छोटा आयत, छोटा आयत, आयत का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल। तो देखिए इसमें बड़ा आयत क्षेत्र का क्षेत्रफल माइनस छोटा आयत का क्षेत्रफल बराबर लिखेंगे यहाँ पे। अब देखिए बड़ा आयत का क्षेत्रफल रहे या छोटा आयत का क्षेत्रफल रहे, या यहाँ पे आयत का क्षेत्रफल हमेशा याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, तो यहाँ पे लिखेंगे लंबाई गुने चौड़ाई माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह, छोटा आयत का क्षेत्रफल, छोटा आयत का भी क्षेत्रफल वही होगा, लंबाई गुने चौड़ाई। तो यहाँ पर देखिए लंबाई कितना दिया है, लंबाई इसका दिया हुआ है बड़ा आयत का क्षेत्रफल में लंबाई कितना दिया है पंद्रह सेंटीमीटर, तो लिखेंगे हम पंद्रह सेंटीमीटर गुना का चिन्ह, चौड़ाई कितना दिया है दस सेंटीमीटर, तो लिख देंगे हम यहाँ पे दस सेंटीमीटर और माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह। अब छोटा आयत में देखेंगे, छोटा आयत ये हो गया, तो इसमें देखिए इसका लंबाई कितना है आठ सेंटीमीटर, तो लिखेंगे हम आठ सेंटीमीटर और गुने छोटा आयत का क्षेत्रफल यहाँ पे देखिए चौड़ाई कितना है दो सेंटीमीटर, तो लिखेंगे दो सेंटीमीटर। अब इसको हम गुना करेंगे, पंद्रह को हम गुना करेंगे दस से तो पंद्रह दहन के डेढ़ सौ सेंटीमीटर है, तो लिखेंगे सेंटीमीटर और माइनस आठ को गुना करेंगे दो से तो आठ दूनी के सोलह सेंटीमीटर। अब हम इसमें से माइनस करेंगे, एक सौ पचास में से सोलह को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ चौंतीस सेंटीमीटर। और इसमें क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो क्षेत्रफल में हम क्या करते हैं हमेशा स्क्वायर लगाते हैं, तो इसमें स्क्वायर लगा देंगे, तो यही हो जाएगा इसका आंसर। तो इस प्रकार नंबर में क्या दिया हुआ है, ये है सी नंबर।
अब देखिए सी नंबर बी नंबर
सी नंबर में भी देखिए ये क्या है, यहाँ पे देखिए ये ग्यारह सेंटीमीटर और ये बारह सेंटीमीटर, यानी कि ये भी क्या है आयत का चित्र है। ये क्या, क्या चीज़ का चित्र है, आयत का। तो यहाँ पे इसमें भी लिख देंगे हम छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर, इसमें देखिए अंदर में इससे, इसके अंदर में दो चित्र दिया है, दोनों क्या है वर्ग का चित्र है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो बड़ा आयत है, आयत में से हम क्या करेंगे, इन दोनों को क्या करेंगे, अंदर में दोनों एक जगह पे है, यहाँ पे दोनों क्या है एक कास्ट किया, क्योंकि यहाँ पे दोनों क्या है वर्ग है और दोनों अंदर में है, इसी के अंदर में है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे और इस आयत में से हम इन दोनों को क्या करेंगे माइनस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बड़ा क्या है आयत है सबसे पहले, तो लिखेंगे हम आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल, और इसमें से माइनस करेंगे हम क्या, यहाँ पे देखिए इसमें से हम माइनस कर देते हैं, नीचे लिख लेते हैं, माइनस के चिन्ह यहाँ पे नीचे करेंगे, यहाँ पे लिख देते हैं वर्ग का क्षेत्रफल माइनस अब छोटा वर्ग का, ये बड़ा वर्ग का क्षेत्रफल था, लिखेंगे बड़ा वर्ग का, क्योंकि इसमें दो वर्ग है, तो यहाँ पे लिखेंगे बड़ा वर्ग का क्षेत्रफल माइनस छोटा वर्ग का क्षेत्रफल, छोटा वर्ग का क्षेत्रफल। तो अब देखिए यहाँ पे हम इस प्रकार से बंद करेंगे। अब इसको हम करेंगे तो यहाँ पे देखिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल अब निकालना है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई। तो यहाँ पे लिखेंगे लंबाई गुने चौड़ाई और कोष्ठ में इस प्रकार से बंद करेंगे। बड़ा आयत रहे या छोटा वर्ग रहे या बड़ा वर्ग रहे, वर्ग का क्षेत्रफल हमेशा याद रखिएगा, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुने भुजा। तो यहाँ पे लिखेंगे हम भुजा गुने भुजा, और इसमें सॉरी यहाँ पे हमने माइनस का चिन्ह दे दिया था, यहाँ पे हम प्लस का चिन्ह देंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है अंदर में दोनों एक ही कास्ट के हैं, तो यहाँ पे हम जुटे जोड़ेंगे तो ये हमारा हो जाएगा प्लस का चिन्ह। तो यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो यहाँ पे भी प्लस का चिन्ह, और इसमें भी लिखेंगे छोटा वर्ग का क्षेत्रफल भी हो जाएगा भुजा गुने भुजा। अब देखिए यहाँ पे लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई इसका बड़ा, यहाँ पे देखिए ये आयत का ये दिया हुआ है, आयत का क्षेत्रफल निकाले हुए हैं लंबाई गुने चौड़ाई। तो आयत का क्षेत्रफल लंबाई कितना दिया है, लंबाई दिया है बारह सेंटीमीटर, तो लिखेंगे बारह सेंटीमीटर, और गुने चौड़ाई कितना है ग्यारह सेंटीमीटर, तो लिखेंगे ग्यारह सेंटीमीटर। और कोष्ठ में भुजा कितना दिया है, अब देखिए वर्ग में जाएंगे छोट बड़ा वर्ग में, तो बड़ा वर्ग में देखिए इसका भुजा कितना है दो सेंटीमीटर, तो लिखेंगे दो सेंटीमीटर और गुने दो सेंटीमीटर और प्लस का चिन्ह। अब देखिए भुजा कितना है, भुजा गुने भुजा इसमें, अब देखिए छोटा वर्ग में जाएंगे, छोटा वर्ग में भुजा एक सेंटीमीटर है तो लिखेंगे एक सेंटीमीटर और गुने एक सेंटीमीटर। अब हम यहाँ पे लिखेंगे बराबर में बारह को ग्यारह से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर। और इसको देखिए यहाँ पे अब गुना का चिन्ह देंगे इसके बाद, और यहाँ पे लिखेंगे दो को दो से गुना करेंगे तो दो दूनी के चार सेंटीमीटर और प्लस में एक को एक से गुना करेंगे तो एक सेंटीमीटर। अब हम इसको बाहर कर लेते हैं कोष्ठ से। अब इसको हम कोष्ठ से बाहर करेंगे तो हो जाएगा एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर और कोष्ठ से बाहर करेंगे तो गुना का चिन्ह चार और एक पाँच सेंटीमीटर। अब यहाँ पे देखिए गुना से जब बाहर किए तो यहाँ पे देखिए सॉरी यहाँ पे हमने इसमें देखिए गलत कर दिया, यहाँ पे चार और एक पाँच प्लस में है, तो यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे क्या चीज़ में माइनस में था सभी जगह, यहाँ पे ये क्या चीज़ में था माइनस में, यहाँ पे देखिए माइनस में हम लगाया था तो यहाँ पे भी माइनस लगाएंगे, यहाँ पे माइनस, इसमें भी माइनस, और यहाँ पे जब इसमें माइनस तो यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा माइनस। तो एक सौ बत्तीस में से पाँच को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ सत्ताईस सेंटीमीटर। और इसमें क्या करना है क्षेत्रफल निकाले हैं तो क्षेत्रफल में हमेशा क्या लगता है वर्ग, तो यहाँ पे इसमें भी स्क्वायर लग जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर। अब हम इसी प्रकार से देख लेते हैं चार का दूसरा। अब देखिए चार का दूसरा नंबर में कह रहा है किसी एक चित्र के लिए यह भी बताइए कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आपने क्या किया। तो यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर में कह रहा है पहला नंबर चार का पहला नंबर में जो तीन चित्र दिया हुआ था ए बी सी, उसमें से किसी एक चित्र के बारे में बताना है जिसका छाया छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमने क्या किया था, तो एक चित्र के लिए हम बता देते हैं। तो यहाँ पर देखिए, चलिए इनको देख लेते हैं अपने। तो देख लीजिए यहाँ पे तीन ठो चित्र दिया है, ए बी और सी चित्र दिया है, इसमें तीन चित्र दिया है। तो इसमें हमने तीनों का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमने क्या किया है, तो तीनों का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमने क्या किया, पहला का हम देख लेते हैं इसी प्रकार से। पहला का चार का पहला दूसरा नंबर में हम ए का देखेंगे। यहाँ पर देखिए इस प्रकार से चित्र था जब, तो हमने इसमें से क्या किया था, बड़ा चित्र में से छोटे को माइनस किया था, तो वही बात हमें इसमें लिख देना है। तो यहाँ पर हम तो यहाँ पे हम चार का दूसरा नंबर में लिख लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे ए के लिए, पहला का ए के लिए, ए के लिए चित्र ए के लिए लिख रहे हैं हम। तो यहाँ पे लिखेंगे यहाँ, यहाँ छायांकित, छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए, के लिए बड़े आयत, आयत में से, में से छोटा वर्ग को घटा दिया, घटा दिया। देख लीजिए यहाँ पे पहला नंबर का, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से हमने जो जैसे जैसे क्या हुआ था वही लिखना था। तो यहाँ पे देखिए हमने बड़ा चित्र में से क्या किया था, छोटा वर्ग को घटाया हुआ था, ये आयत में से हमने वर्ग को घटाया था, तो वही बात हमने लिख दिया है। तो इस प्रकार से हमने चार का पहला और दूसरा देख लिया। अगले वीडियो में इनसे आगे देखेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।